नमस्कार दोस्तों, मैं हूं जितेंद्र चौधरी। स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Jk EduTech में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Yes Bank Limited के बारे में। जैसा कि मैंने Yes Bank Limited के ऊपर बहुत सारे वीडियो अपलोड किया है और जब भी Yes Bank Limited से रिलेटेड कोई भी छोटी या बड़ी न्यूज़ आती है तो पूरी सच्चाई और ईमानदारी के साथ मैं आप लोगों के सामने डेटा प्रेजेंट करता हूं। तो आज जिस तरह से Yes Bank Limited ने बाज़ार में तांडव मचाया, निश्चित तौर पे वो लोग घबरा गए होंगे जिन लोगों ने Yes Bank Limited को यह कहकर बेच दिया था या यह सोचकर बेच दिया था कि Yes Bank Limited का शेयर जो है सिंगल डिजिट में आ जाएगा। आज जो है वो काफ़ी पछता रहे होंगे। तो रिटेल निवेशक की यही सबसे बड़ी कमजोरी होती है कि वेटिंग क्षमता नहीं होती है। तो जितना ज़्यादा आप इंतज़ार करेंगे उतना ही मीठा फल आपको मिलेगा स्टॉक मार्केट से। तो इस बड़े धमाके के पीछे की जो मेन रीजंस है, वो धमाका, ये जो धमाका आज हुआ है, इसकी रणनीति दो दिन पहले ही बन चुकी थी। आपको मैंने बताया था कि Reliance Infrastructure के ऊपर मैंने एक वीडियो बनाया था कि Reliance Infrastructure को जो है दिल्ली आ, मेट्रो यानी कि डीएमआरसी से जो आ, कोर्ट में जो फैसला चल रहा था, तो उसमें जो है चार हज़ार आठ सौ करोड़ रुपये जो है मिलेंगे। यानी Anil ambani की कंपनी Reliance Infrastructure का जो प्रोजेक्ट मेट्रो के लिए दिल्ली में चल रहा था, उससे जो है चार हज़ार आठ सौ करोड़ का पेमेंट होगा। तो Anil ambani ने यहाँ पर स्टेटमेंट दिया है कि वो जो है अपनी इस कंपनी Reliance Infrastructure को जो है जीरो डेप्थ बनाएंगे, यानी कर्ज मुक्त कंपनी बनाएंगे। आपको बता दें कि Anil ambani की Reliance Infrastructure कंपनी के ऊपर तीन हज़ार आठ सौ आठ करोड़ रुपए का कर्जा है, जो कि केवल Yes Bank Limited का है। तो आप सोच सकते हैं कि Yes Bank Limited का तीन हज़ार आठ सौ करोड़ रुपए का कर्जा है और यहाँ से डीएमआरसी से जो है चार हज़ार आठ सौ करोड़ रुपए मिलने की पूरी उम्मीद है। यहाँ पर आप सोच सकते हैं इसके लिए जो है जजमेंट और division branch of the Supreme Court की एक justice Nageswara Rao along with justice Ravindra Bhat की अगुवाई में एक मीटिंग हुई थी। दो हज़ार सत्रह से उनकी अगुवाई में एक केस चल रहा था और इस केस में जो है Anil ambani की कंपनी Reliance Infrastructure को बहुत बड़ी जीत मिली है। तो कोर्ट ने यहाँ पर साफ-साफ यहाँ पर ऑर्डर दे दिया है कि दिल्ली मेट्रो कॉरपोरेशन को कि वो जो है Reliance Infrastructure को जो है चार हज़ार आठ सौ करोड़ रुपए का पेमेंट जल्द से जल्द करें। तो जो दिल्ली मेट्रो के लिए जो प्रोजेक्ट था, एयरपोर्ट तक जो रोड बनाने का जो कॉन्ट्रैक्ट था Reliance Infrastructure और दिल्ली मेट्रो रेलवे कॉरपोरेशन के बीच में, तो वो मामला जो है पिछले चार सालों से कोर्ट में चल रहा था। तो ये जीत निश्चित तौर पे लीगल रूप से बहुत बड़ी जीत है यहाँ पर Reliance Infrastructure के लिए। और मुकेश भाई अंबानी के छोटे भाई Anil ambani जब भी कोई स्टेटमेंट देते हैं तो काफ़ी अच्छा स्टेटमेंट देते हैं, क्योंकि आज वो भले से ही Bank दिवालिया हैं, लेकिन जब कोई वो बात रखते हैं मीडिया के सामने तो पूरी सच्चाई के साथ रखते हैं।
एक समय ऐसा था कि उन्होंने बता दिया था कि मेरे पास जो है लोन पेमेंट करने का पैसा नहीं है, बिल्कुल सच्चाई बात है। और यहाँ पर अब 4,800 करोड़ रुपए मिलने के बाद उनका स्टेटमेंट आया है कि वो जो है सबसे पहले बैंकों का कर्जा देंगे। इसके अलावा आपको बता दें कि एआरसी यानी एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी का प्लान YES Bank Limited के MD and CEO mister Prashant Kumar की देन है। मिस्टर प्रशांत कुमार लगातार बैंक के एनपीए को कम करने के लिए यहाँ पर एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी का निर्माण कर रहे थे और इसको लेकर उन्होंने आरबीआई का भी दरवाज़ा खटखटाया था, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का भी दरवाज़ा खटखटाया था और उनसे उम्मीद की थी कि वो जो है एआरसी कंस्ट्रक्शन को जो है अप्रूवल दे ताकि YES Bank Limited के जो बैड एनपीए हैं उनको कम किया जाए। लेकिन यहाँ पर आरबीआई ने साफ मना कर दिया, रिजेक्ट कर दिया इनके प्रपोजल पे। वहीं आपको बता दें कि आईसीआरए ने जो है अपनी रेटिंग भी दी है कि 10,000 करोड़ रुपए जुटाने की शेयर धारकों से जो मंजूरी मिली है, इससे कहीं ना कहीं YES Bank Limited को लॉन्ग टर्म में जो है बढ़िया प्रॉफिट होता हुआ दिखेगा। और सबसे बड़ी हिस्सेदारी तकरीबन 30% की हिस्सेदारी केवल भारतीय स्टेट बैंक का इस शेयर पे है। इसी तरह Dish tv में देखें तो Dish tv जो है, Dish tv में सबसे बड़ा स्टेक जो है YES Bank Limited का है और YES Bank Limited ने जी ग्रुप के पूर्व प्रमोटर सुभाष चंद्रा पर जो है 6,500 करोड़ रुपए का कर्ज बकाया है। यानी कर्ज अगर मिल जाए, हालांकि कर्ज की रिकवरी धीरे धीरे हो रही है, लेकिन अगर कर्ज पूरा मिल जाए तो Yes Bank Limited number one bank बनेगा और जो अभी शेयर आपको दो डिजिट में दिखेगा यही शेयर जो है आपको चार डिजिट में दिखता हुआ मिलेगा। आपको रिस्की शेयरों में खरीदारी करते फंड हाउस, ये न्यूज़ काफ़ी पॉपुलर हुई थी। एक महीने पहले की बात है कि जब Yes Bank Limited, Adani enterprises और अडानी पोर्ट के शेयर में जो है ज़बरदस्त खरीदारी चल रही थी। तो ऐसा जो म्यूचुअल फंड्स, जो बड़े बड़े कॉरपोरेट एक्शन हैं और जो बड़े बड़े कॉरपोरेट सेक्टर के जो बड़े खिलाड़ी हैं वो माल कब उठाते हैं? वो माल उठाते हैं जब उस उस स्टॉक पर जो है प्रेशर बना होता है, दबाव बना होता है और जब पूरी दुनिया उसको बेचने पे तुली होती है तब जो है वो खरीदने की होड़ लगाते हैं और जब वो बेचते हैं तो पूरी दुनिया खरीदती है। यही कारण है कि जिस सेक्टर में जो है mutual funds, C I, F I I की शेयर होल्डिंग ज़्यादा होती है उसमें आप तुलना करेंगे तो पब्लिक यानी रिटेल सेक्टर की शेयर होल्डिंग कम होती है। आईसीआरए ने, आईसीआरए के ऊपर मैंने एक वीडियो बनाया था कि YES Bank Limited को आईसीआरए ने दी बड़ी रेटिंग, वो वीडियो भी आप जरूर जाकर चेक कर लीजिएगा। मैं YES Bank Limited पर लगातार जो है फोकस बनाए रखा हूं और जब भी कोई अपडेट आती है तो मैं कोशिश करता हूं कि उसका वीडियो बना के सबसे पहले आपको प्रेजेंट करूं। तो यहाँ पर आईसीआरए ने जो है यहाँ पर साफ साफ बताया था कि YES Bank Limited की जो डिपॉजिट रेट है, यानी जो ग्रोथ इन डिपॉजिट, यानी मेन मुद्दा है कि डिपॉजिट इसका बढ़ बढ़ रहा है और बैंक में लिक्विडेशन लिक्विडिटी डालने के लिए ये एक बहुत अच्छा चांस है कि फंड रेज किया जाए। तो दस हज़ार करोड़ रुपए का फंड आएगा और निश्चित तौर पे यदि Reliance Infrastructure के मालिक Anil ambani यदि बैंक को कर्जा लौटा देते हैं तो एक बड़ा धमाल आपको Yes Bank Limited में देखने को मिल सकता है। और जो स्टॉक अभी दस रुपये बारह रुपये के करीब में अभी दिख दिख रहा है आपके सामने, यही स्टॉक दो से तीन महीनों के अंदर अंदर तीस चालीस रुपये के ऊपर जाता हुआ भी दिखेगा। मैं बार बार बोलता हूँ दोस्तों कि Yes Bank Limited का मैनेजमेंट अच्छा है, पहले जैसा मैनेजमेंट नहीं है, क्योंकि पहले वाले मैनेजमेंट के टाइम में क्या देखने को मिलता था, पहले वाले मैनेजमेंट के टाइम में सिर्फ बैंक में घोटालों की न्यूज़, बैंक में स्कैम्स की न्यूज़, बैंक में ये फाइल हुई, बैंक ने इस पर आरोप लगाया, इसने सेबी ने इसके खिलाफ सबूत पकड़ा, ये सब आती थी। तो इससे जो है बैंक लगातार नीचे जा रहा था। लेकिन जो बैंक की जो नई टीम है, मिस्टर प्रशांत कुमार की टीम है, क्या ये जब से Yes Bank Limited की कमान संभाले हैं तब से क्या कोई न्यूज़ आई? यदि ऐसी कोई बैड न्यूज आई है और इनके मैनेजमेंट में यदि कोई घोटाला हुआ है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप ज़रूर बताइएगा। वहीं जो मेरी फेवरेट स्ट्रेटजी है रेंज बाउंड, जब कोई स्टॉक लगातार, कोई भी स्टॉक जब लगातार एक ही प्राइस रेंज पे कई दिनों तक खड़ा रहता है, फिर उसमें अचानक से एक बड़ा मूव आता है। और आज जो तेरह परसेंट का, चौदह परसेंट का जो बड़ा मूव आपको देखने को मिला है, आप निश्चित तौर पे चौंक गए होंगे। मैंने इस पर कल भी जिक्र किया था अपने वीडियो में। वहीं वॉल्यूम पर ध्यान दें, क्योंकि आज जो विस्फोट हुआ है ठीक है, लेकिन वॉल्यूम भी मैटर करता है। और जब वॉल्यूम के साथ भयंकर विस्फोट हो तब तो सोने पर सुहागे का काम करेगा। और आज जिस तरह से एक बड़ा कैंडल, बुलिश कैंडल, जिस तरह से हरा कैंडल आपको बनता हुआ यहाँ पर दिख रहा है, आप खुद से एनालाइज कर सकते हैं कि Yes Bank Limited में जो आज प्राइस मूवमेंट में जो तूफान आया है, जो तांडव मचाया है, उसके पीछे कई दिनों से तैयारी चल रही थी। तो यदि मार्केट में देखिए आप नए हैं और अभी-अभी स्टॉक मार्केट में आपने एंट्री ली है, तो पहले चीज़ों को समझिए, पहले आप पेपर ट्रेडिंग कीजिए, कुछ नहीं करते हैं आप अपना डीमैट अकाउंट ओपन कीजिए। डीमैट अकाउंट ओपन करने के बाद शेयर को ऊपर नीचे होते हुए जब देखेंगे तो आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। यदि अभी तक आप लोगों ने डीमैट अकाउंट नहीं खोला है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने अप स्टॉक्स का जो है लिंक दिया है, आप जो है वहाँ से जाकर जो है अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं। तो ये जो धमाल है दोस्तों आगे भी कंटिन्यू रहने वाला है। हो सकता है कि कल की डेट में तीन परसेंट चार परसेंट की प्रॉफिट बुकिंग हो, क्योंकि जब बड़ी तेज़ी आती है तो जो छोटे लोग होते हैं, जैसे ही उनका पोर्टफोलियो चार परसेंट पाँच परसेंट में दिखने लगता है, वो इस तैयारी में जुट जाते हैं कि जल्दी से जल्दी इसको बेचा जाए, नहीं तो क्या पता फिर नीचे आ जाए। तो हो सकता है कि इसमें थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग आए, तो आपको बिल्कुल घबराना नहीं है। और आज की डेट में देखें दोपहर दो बजे तक का डेटा है, 59 करोड़ 34 लाख 59 हज़ार 69 की क्वांटिटी में जो है यहाँ पर शेयर ट्रेड किए गए हैं, जिनमें से 24 करोड़ 69 लाख 67,931 शेयर्स की डिलीवरी उठाई गई है। तकरीबन 41.61% के करीब में यहाँ पर डिलीवरी उठाई गई है। यानी वॉल्यूम देखें तो 60 करोड़ के करीब में यहाँ पर जो है आज जनरेट हुआ है। इससे बेटर आपको क्या चाहिए? देखिए, मैं जो भी वीडियो बनाता हूँ पूरी ईमानदारी के साथ बनाता हूँ, डेटा के साथ बनाता हूँ। यदि आपको मेरे डेटा पे यकीन है तो आपसे निवेदन है कि प्लीज़ इस वीडियो को अधिक से अधिक लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स और अपने फैमिली मेम्बर और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए जो लोग स्टॉक मार्केट में काम कर रहे हैं या काम करने की रुचि रखते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आप बहुत, इस वीडियो पर आप बहुत सारा प्यार देंगे। नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि Jk EduTech की तरफ से हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। वीडियो देखने के लिए और इतना सारा प्यार देने के लिए एक बार पुनः बहुत बहुत धन्यवाद।